नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए झारखंड के दिन भर की खबर जानते हैं।
मणिपुर मामले को लेकर Cm Hemant ने राष्ट्रपति को लिखा पत्र। मणिपुर हिंसा के दौरान दो महिलाओं के साथ हुई घटना देश को शर्मसार कर रही है। इस जघन्य अपराध के बाद पूरे देश, मणिपुर और केंद्र सरकार दोनों के खिलाफ आक्रोश व्याप्त है। झारखंड में भी इस घटना को लेकर लगातार विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। अब राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मणिपुर मामले को लेकर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को पत्र लिखा है। उन्होंने मणिपुर में हिंसा पर गहरा दुख व्यक्त करते हुए कहा है कि यह सबसे अंधकारमय समय है और साथ ही नागरिक के रूप में हम सभी मानवीय गरिमा के इस पूर्ण नुकसान से व्यथित और चिंतित है। भारत मणिपुर के साथ खड़ा है। मणिपुर को ठीक होना चाहिए और एक राष्ट्र के रूप में हमें मदद करनी चाहिए। क्रूरता के सामने चुप्पी साधना भी भयानक अपराध है, इसलिए मणिपुर में जारी हिंसा के दौर को पर भारी दिल और गहरे दुख के साथ मैं आपको यह पत्र लिखने के लिए बाध्य हो गया। झारखंड के मुख्यमंत्री और देश के जिम्मेदार नागरिक होने के नाते मणिपुर घटना को लेकर काफ़ी व्यथित और चिंतित हूँ, जिसमें अब तक सैकड़ों निर्दोष लोगों की जानें चली गई, कितने संपत्ति की क्षति हुई है, महिलाओं के साथ इतना गंदा व्यवहार किया गया जिसका जिक्र तक नहीं किया जा सकता और प्रभावित क्षेत्र में रहने वाले कई जातीय समूहों में असुरक्षा की गंभीरता भावना है। मणिपुर घटना पर हेमंत कर रहे राजनीति रघुवर दास। मणिपुर की घटना को लेकर Cm Hemant सोरेन ने राष्ट्रपति को पत्र लिखा है। इस पर पूर्व सीएम रघुवर दास ने हेमंत सोरेन को घेरा है। उन्होंने कहा है कि ऐसे गंभीर मुद्दे पर राजनीति करने में हेमंत को शर्म आनी चाहिए। जब झारखंड में रूबिका पहाड़िन की दिलदार ने टुकड़े टुकड़े कर दिए, अंकिता को शाहरुख ने जिंदा जला दिया, dumka में आदिवासी बच्ची का रेप और हत्या कर सौ पेड़ से लटका दिया, साहेबगंज में घर से उठाकर आदिवासी बच्ची से रेप किया गया, आश्रम में साध्वी से रेप हुआ और गुमला रांची नाबालिग बच्चियों के साथ रेप जैसी घटनाएं हुई। इन सब पर मुख्यमंत्री क्यों चुप्पी साधे रहे? मणिपुर की घटना से इतनी ही पीड़ा है तो अपने पत्र में कम से कम पश्चिम बंगाल के मालदा और बिहार के बेगूसराय की घटना का जिक्र भी कर लेते। क्या हेमंत इन घटनाओं का समर्थन करते हैं? झारखंड की बेटियों की चीत्कार हेमंत सोरेन को सुनाई क्यों नहीं देती? मणिपुर जैसे गंभीर और संजीदा मुद्दे पर राजनीति करने से पहले उन्हें कुछ शर्म करनी चाहिए। पलामू में आहर में डूबने वाली बच्चियों के परिजनों से मिले विधायक। पलामू जिले के रामगढ़ थाना क्षेत्र स्थित सरजा गांव में 20 जुलाई को सरकारी स्कूल की चार छात्राओं की आहर में डूबने से मौत हो गई थी। विधायक आलोक चौरसिया ने इन बच्चियों के परिजनों से घर जाकर मुलाकात की और हर संभव मदद करने का भरोसा दिलाया। उन्होंने पीड़ित परिवारों को आर्थिक सहयोग भी दिया। इस दौरान विधायक ने घटनास्थल का भी जायजा लिया है।
एमआरपी से ज़्यादा कीमत पर शराब बिक्री को लेकर दुकानदार और खरीदार भिड़े। झारखंड में शराब बिक्री से अवैध कमाई का गोरख धंधा जोरों पर है। यहाँ खुलेआम एमआरपी से ज़्यादा कीमत पर शराब बिक रही है। ज़्यादा एमआरपी पर शराब बेचने को लेकर रांची का हटिया चौक स्थित शराब दुकानदार और ग्राहक के बीच जमकर मारपीट हो गई। केवल एक दुकान में नहीं बल्कि हर दुकान में शराब एमआरपी से अधिक कीमत पर बेची जा रही है। इसको लेकर हर दिन दुकानदार और ग्राहकों के बीच नोकाझोंकी होती रहती है। लातेहार जंगल से 40 आईईडी बरामद। झारखंड पुलिस ने नक्सलियों द्वारा तबाही मचाने की एक बड़ी साजिश को नाकाम कर दिया है। राज्य के लातेहार जिले में पुलिस और सुरक्षा बलों ने कुक्कू जंगल से 40 आईईडी बम बरामद किए हैं। बम को सुरक्षा बलों को निशाना बनाने के लिए जमीन के नीचे लगाए गए थे। बताया गया है कि सुरक्षा बल के जवान जब गारू थाना के कुक्कू जंगल में सर्च अभियान चला रहे थे, उस समय उन्होंने एक पेड़ के नीचे तार लगा दिखा। जब उन्होंने मिट्टी हटाई तो देखा कि वहां आईईडी बम बिछाए गए थे। इसकी सूचना सुरक्षा बलों ने पुलिस के सीनियर अफसर को दी। सूचना पर बीडीडीएस के टीम जंगल पहुंची और बरामद आईईडी बमों को डिफ्यूज कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने सीआईडी से मांगी बाल विवाह के आंकड़े। सरकार के महिला बाल विकास व समाज कल्याण विभाग के द्वारा राज्य भर में तीन साल में बाल विवाह के आंकड़े तैयार किए जा रहे हैं। सरकार के आदेश पर सीआईडी ने सभी जिलों से इससे जुड़े आंकड़े मांगे हैं। सीआईडी ने सभी जिलों को पत्र भेजकर तीन साल में हुए बाल विवाह के दर्ज मामले, तीन साल में सामने आए वैसे मामले जब बाल विवाह को रोका गया हो, इसके साथ ही बाल विवाह के मामलों में दर्ज केस की जानकारी मांगी है। बता दें, भारत सरकार के महिला एवं बाल विकास मंत्रालयों ने सुप्रीम कोर्ट के एक वाद में हल्फनामा दायर करने के लिए सभी राज्यों से बाल विवाह से जुड़े आंकड़े मांगे थे। झारखंड में वन कर्मी की हत्या, बारह नक्सलियों पर एफआईआर दर्ज। झारखंड के लातेहार जिले में एक वन कर्मी की हत्या के मामले में बारह नक्सलियों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई। पुलिस ने शनिवार को यह जानकारी दी है। झारखंड की राजधानी रांची से तकरीबन 150 किलोमीटर दूर नेतरहाट थाना क्षेत्र के दुरूप पंचायत में बुधवार रात को पंद्रह नक्सलियों के एक समूह ने वन कर्मी देव कुमार प्रजापति 35 वर्षीय की कथित तौर पर पीट पीट कर हत्या कर दी थी। घटना में चार अन्य लोग घायल भी गए थे। लातेहार के पुलिस अधीक्षक अंजनी अंजन ने बताया है कि बारह नक्सलियों और प्रतिबंधित भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के विभिन्न अज्ञात सदस्यों के विरुद्ध प्राथमिकी दर्ज की गई। एसपी ने शुक्रवार को कहा, नक्सली क्षेत्रीय कमांडर छोटू खरवार, क्षेत्रीय कमांडर मनीष, सह क्षेत्रीय कमांडर उज्जवल और प्रदीप का नाम प्राथमिकी में शामिल किया गया है। हाई कोर्ट में सीबीआई ने सौंपी विधायक मंत्रियों पर आपराधिक रिकॉर्ड की फाइल। झारखंड के विधायकों और सांसदों के खिलाफ चल रहे आपराधिक मामलों और उसकी वर्तमान स्थिति पर शुक्रवार को सीबीआई ने हाई कोर्ट में सीलबंद रिपोर्ट सौंपी है। रिपोर्ट में पूर्व सीएम मधु कोड़ा, पूर्व मंत्री कमलेश सिंह, भानु प्रताप शाही, हरिनारायण राय और बंधु तिर्की के खिलाफ दर्ज मामले और उसकी वर्तमान स्थिति की जानकारी दी गई। पिछली सुनवाई में अदालत ने सीबीआई से माननीयों के खिलाफ लंबित मामलों की वर्तमान स्थिति की जानकारी देने का निर्देश दिया था। अदालत ने इस मामले की सुनवाई एक सितंबर को निर्धारित की। इस संबंध में दुर्गा मुंडा एवं अन्य ने याचिका दायर की है। बता दें, माननीयों के खिलाफ चल रहे आपराधिक मामलों के जल्द निष्पादन के लिए हाई कोर्ट में सुनवाई चल रही है। सुप्रीम कोर्ट ने माननीयों के खिलाफ लंबित मामलों का एक साल के अंदर निष्पादन करने का निर्देश दिया है। युवाओं के भविष्य की सारथी बनेगी सरकार। 22 जुलाई के दिन झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन युवाओं को सौगात देने वाले हैं। मुख्यमंत्री युवाओं के लिए मुख्यमंत्री सारथी योजना की शुरुआत करने जा रहे हैं। बता दें, रांची विश्वविद्यालय के आर्यभट्ट सभागार में आयोजित कार्यक्रम में मुख्यमंत्री सारथी योजना का शुभारंभ होगा। सबसे खास बात है कि पैसे की कमी की वजह से हुनरमंद युवा ट्रेनिंग सेंटर तक आने जाने के लिए भी सोच में पड़ जाते हैं। अब ऐसा सोचने की जरूरत नहीं है। मुख्यमंत्री सारथी योजना का लाभ सभी वर्ग के युवाओं को मुफ्त में मिलेगा। इसके लिए सरकार ने पात्रता तय की है। जनरल कैटेगरी के 18 से 35 साल तक के युवक और युवतियों को प्रखंड स्तर पर कौशल प्रशिक्षण दिया जाएगा। वहीं प्रशिक्षण के बाद अगर युवकों को तीन माह के भीतर नियोजन नहीं मिला तो उन्हें रोजगार प्रोत्साहन भत्ता के रूप में प्रति माह एक हजार दिए जाएंगे, जबकि युवतियों, दिव्यांग और पारलैंगिक को प्रति माह पंद्रह सौ रुपये भत्ता मिलेगा। रांची में हल्की बारिश की संभावना। झारखंड में 27 जुलाई तक बारिश की संभावना जताई जा रही है। मौसम विभाग ने रांची में हल्की बारिश की आशंका जताई है। वहीं जमशेदपुर और डाल्टनगंज में बादल छाए रहेंगे। रामगढ़ में तेज धूप निकल सकती है। बता दें, पश्चिमी सिंहभूम में मौसम की बेरुखी बरकरार है। जून के बाद जुलाई माह में भी काफ़ी कम वर्षा रिकॉर्ड की गई। इससे अनुमान लगाया जा रहा है कि जिले में सुखाड़ की स्थिति बन रही है। जिले में जुलाई माह में औसत दो सौ इकहत्तर मिलीमीटर वर्षा होती है। इस बार 21 जुलाई तक मात्र 104.2 मिलीमीटर ही वर्षा रिकॉर्ड की गई। वहीं जून के अंतिम सप्ताह से मानसून पूरी तरह सक्रिय हो जाता है। ऑफिस में बुलाकर लड़कियों से छेड़खानी करता था प्रिंसिपल। साहेबगंज जिले के एक सरकारी स्कूल में परिजनों ने एक प्रिंसिपल की जमकर पिटाई कर दी है। परिजनों ने उत्क्रमिक उच्च विद्यालय पंचकठिया के प्रधानाध्यापक पर छेड़खानी का आरोप लगाया। छेड़खानी के आरोप में उत्क्रमिक उच्च विद्यालय पंचकठिया के प्रधानाध्यापक मोहम्मद शमशाद अली की शनिवार को अभिभावकों ने जमकर पिटाई कर दी। इससे वे बुरी तरह घायल हो गए। मामले की जानकारी मिलने पर बरहेट थाना प्रभारी गौरव कुमार विद्यालय पहुंचे और उन्हें इलाज के लिए सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लाया। विगत कई दिनों से यह मामला चल रहा था। छात्राओं का कहना है कि प्रधानाध्यापक किसी न किसी बहाने उन्हें अपने कमरे में बुलाते थे और उसने साथ छेड़खानी करते थे। एक दर्जन से अधिक छात्राओं ने अपने अभिभावकों से प्रधानाध्यापक के खिलाफ छेड़खानी की शिकायत की थी।
पलामू प्रमंडल से अपराधी जल्द होंगे तड़ीपार। पलामू प्रमंडल में अपराध और आपराधिक घटनाओं में शामिल अपराधियों पर अब कड़ी कार्रवाई होगी। खासकर हत्या, आर्म्स सहित लूट की वारदात में शामिल अपराधियों पर नकेल कसने की बड़ी तैयारी चल रही है। इन अपराधियों को तड़ीपार करने के साथ ही सीसीए भी लगाए जाएंगे। पलामू जोन के आईजी राजकुमार लकड़ा ने तीनों जिलों के एसपी को जल्द से जल्द सभी अपराधियों की सूची तैयार कर कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। उन्होंने बताया है कि पुलिस अपराध और आपराधिक घटनाओं पर अंकुश लगाने के लिए पूरी तरह से गंभीर है। बड़े कांडों में शामिल अपराधियों को सजा दिलाने के लिए पुलिस पूरी तत्परता से जुटी हुई है। आईजी राजकुमार लकड़ा ने तीन जिले के एसपी से कहा है कि जल्द थाना प्रभारियों को लंबित मामले के निष्पादन करने, फरार आरोपी की गिरफ्तारी, वारंट कुर्की जब्ती की कार्रवाई को प्राथमिकता के आधार पर निष्पादित करने का निर्देश दिया। धन्यवाद।